yami gautam और आदित्य धर बॉलीवुड के सबसे क्यूट कपल्स में से एक हैं। इस जोड़े ने 2021 में एक ग्रैंड वेडिंग में शादी की थी। तब से इस जोड़े ने लाइमलाइट से दूर एक बहुत ही प्यारा रिश्ता बनाए रखा है। दोनों अक्सर क्यूट सोशल मीडिया पोस्ट के जरिए एक दूसरे पर प्यार बरसाते नजर आते हैं। काम के मोर्चे पर दोनों अपनी आगामी फिल्म article 370 के लिए तैयारी कर रहे हैं। ट्रेलर लॉन्च के दौरान प्राउड हस्बैंड अपनी पत्नी yami gautam की प्रशंसा करना बंद नहीं कर सके, जिस पर अभिनेत्री ने जबरदस्त प्रतिक्रिया दी है। बता दें, आदित्य धर के निर्देशन में बनी फिल्म article 370 का लंबे समय से अवेटेड ट्रेलर कल यानी गुरुवार को लॉन्च किया गया। ग्रैंड कार्यक्रम के दौरान निर्देशक ने yami gautam के साथ अपने पहले बच्चे की उम्मीद की खुशखबरी भी साझा की है। इसके अलावा इवेंट के दौरान आदित्य ने अपनी पत्नी की जमकर तारीफ भी की है। ट्रेलर लॉन्च के दौरान अपनी पत्नी और एक्ट्रेस yami gautam के बारे में बात करते हुए आदित्य ने कहा, वास्तव में मुझे लगता है कि मैं लकी हूं कि मेरी उससे शादी हुई है, क्योंकि एक इंसान के रूप में वह उन सबसे अच्छे इंसानों में से एक है जिससे आप कभी मिले होंगे। वह स्पिरिचुअल है, धार्मिक है और वह ऐसी व्यक्ति है जो अपने काम के बारे में बहुत जागरूक है। अपने पति से इतने प्यारे अप्रिशिएटिव वर्ड्स सुनकर यामी की प्रतिक्रिया काफी जबरदस्त थी। अभिनेत्री ने कहा, यह बहुत प्यारा है। वास्तव में अगर मैं अभी रोऊंगी तो वो कहेंगे कि ये प्रेगनेंसी के हार्मोन है, लेकिन ऐसा नहीं है। यह बहुत प्यारा है और उनकी आंखों में आंसू आ गए। एक नज़र देखिए।
Uh, it's something where I really feel, uh, honored and privileged that I, I truly I feel I lucked out that I got married to her, because as a human being, she's one of the best human beings you will ever meet. She's spiritual, she's religious, she's somebody who's very thorough about her work. Um, uh, she's very professional. If you call her at 6 a.m. for a shoot, she'll be there, be there no matter what by 5:30. And she'll be ready, like sitting, waiting. And for that, she'll get up at like 3:30, take a shower, and then do puja every day, no matter what. So that way is I completely lucked out professionally, personally. I think I'm one of the most luckiest guy in this world.
That's, that's an awe moment. Uh, awe, Aditya Dhar sir.
You know, if I cry, if, if, if I cry right now, they'll say it's pregnancy hormones, but it's <laughs> not.
Thank you.
It's, it's so sweet.
No, no, don't cry. <laughs>
बता दें कि आदित्य धर और yami gautam Uri the surgical strike के बाद दूसरी बार प्रोफेशनल तौर पर साथ काम करेंगे। article 370 का समर्थन ज्योति देशपांडे, आदित्य धर और लोकेश धर ने किया है। जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा देने वाले अनुच्छेद 370 को हटाए जाने के मुद्दे पर बनी यह फिल्म 23 फरवरी को सिनेमा घरों में रिलीज होने वाली है।